हेलो फ्रेंड्स, तो आज वाली क्लास में हम देखने वाले हैं कि साइज बॉक्स क्या होता है, कहाँ यूज में आता है और कैसे उसको अपनी Flutter ऐप के अंदर इंटीग्रेट करना है। तो सबसे पहले अपन को समझना पड़ेगा कि साइज बॉक्स होता क्या है। जैसे कि नाम से समझ में आ रहा है, एक बॉक्स जो कि साइज्ड हो, मतलब साइज यानी कि आप जहाँ पे आप साइज मेंशन करें, तो इसका मेन रोल इसी के लिए हो जाता है कि यहाँ पे आपको साइज मेंशन करनी होगी। यानी जहाँ कहीं भी आपको एक साइज्ड कंटेनर की जरूरत है तो वहाँ पे आप कंटेनर को ना लेके आप साइज बॉक्स को यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कंटेनर को यूज कर रहे हैं और कंटेनर को इसलिए यूज कर रहे हैं सो that जो उसका जो चाइल्ड है उसको एक विड्थ और हाइट मिल जाए, बस इस पर्पज से अगर आप यूज कर रहे हैं और उसका कोई बैकग्राउंड या आप डेकोरेशन नहीं कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरा एक बटन है, बटन की विड्थ और हाइट मैं मैनेज करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूंगा, उस बटन को मेरे कंटेनर का एक चाइल्ड बनाऊंगा, ठीक है, मतलब मेरे कंटेनर के चाइल्ड के अंदर उस पर्टिकुलर बटन विजिट को मैं यूज करूंगा। तो उससे क्या होगा कि कंटेनर की जो विड्थ और हाइट है वो बटन को मिल जाएगी, उसके बेसिस पे मैं बटन की विड्थ और हाइट में चेंजेस ला सकता हूँ। बट अगर हम बात करें कि जो आप कोई डेकोरेशन यूज नहीं कर रहे हो, ना ही बैकग्राउंड को यूज कर रहे हो, तो आप उस केस में कंटेनर की जगह साइज बॉक्स को भी यूज कर सकते हैं। और ये आपने कोड करते वक्त भी देखा होगा कि जब भी आप कंटेनर को लेते हैं और कंटेनर में सिर्फ और विड्थ और हाइट को यूज कर रहे हैं और उसका कोई भी एट्रीब्यूट आप एडिशनल एट्रीब्यूट यूज नहीं कर रहे हैं, तो वहां पे वो ऑटोमेटिकली आपको एक सजेशन भी देगा कि you can use size box instead of container. तो साइज बॉक्स का सबसे मेन रीजन है कि आप एक पर्टिकुलर अपने चाइल्ड की फिक्स साइज और विड्थ देना चाहते हैं, तो उस केस में हम क्या यूज करते हैं, साइज बॉक्स को यूज करते हैं। दूसरा इसका रोल कहाँ इंपॉर्टेंट हो जाता है, जब हमको कोई मार्जिन कंस्ट्रेंट देना है। फॉर एग्जाम्पल आपकी जो यूआई है उसमें ये एक विजिट है और दूसरा विजिट इसके नीचे है, या ये एक विजिट इसके साइड में कोई दूसरा विजिट है, तो इन दोनों के बीच में आपको एक स्पेसिंग देनी है। तो आप मार्जिन लगा के भी दे सकते हैं, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर विजिट के अंदर मार्जिन कंस्ट्रेंट होगा, ठीक है। तो उस केस में हम क्या कर सकते हैं कि इनको एज एन मार्जिन कंस्ट्रेंट्स भी यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि ये हमारा एक विजिट है, इसके बीच में मैंने एक साइज बॉक्स लगाया ऑफ the width 20, ठीक है, तो 20 की स्पेस आई, then वापस क्या हो जाएगा, आपका कोई दूसरा विजिट आ जाएगा, क्योंकि साइज बॉक्स का कोई भी और एट्रीब्यूट होता नहीं है जिसमें आप उसको बैकग्राउंड दे सको या कुछ भी कर सको। सिर्फ और सिर्फ उसका मेन रोल होता है कि आप विड्थ और हाइट उसमें मेंशन कर सकते हो। और ऐसे ही साइज बॉक्स में आपको तीन वेरिएशंस मिल जाते हैं, जैसे कि size box dot square, size box dot expanded and size box dot shrink. तो देखो जैसे कि नाम सजेस्ट करता है, स्क्वायर का मतलब क्या हो गया कि अगर आपको कोई स्क्वायर बॉक्स क्रिएट करना है तो वहां पे विड्थ और हाइट इक्वल होगी, तो वहां पे आपको एक डायमेंशन मिलता है। सिर्फ आपको एक डायमेंशन प्रोवाइड करनी तो ऑटोमेटिकली उस डायमेंशन का, यानी कि अगर आपने 20 किया तो 20 बाई 20 का एक साइज बॉक्स ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा। तो अगर आपको स्क्वायर डिजाइन बनानी है और अगर आप ऐसा साइज widget बना रहे हैं जिसमें विड्थ और हाइट सेम रहने वाली है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, साइज बॉक्स डॉट स्क्वायर को यूज कर सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं साइज्ड बॉक्स डॉट एक्सपेंडेड, तो साइज्ड बॉक्स डॉट एक्सपेंडेड का मतलब होता है कि एक्सपेंड करना, मतलब कि ये क्या करेगा, इसके जो पेरेंट होगा, मतलब जहां पे भी आपका साइज बॉक्स लग रखा है उसका जो पेरेंट होगा, उसकी जो विड्थ होगी, उसकी जो हाइट होगी, ये ऑटोमेटिकली अडेप्ट कर लेगा। इसमें आपको मैनुअली विड्थ और हाइट देने की जरूरत नहीं है।
वैसा ही उसका जस्ट ऑपोजिट होता है श्रिंक। श्रिंक क्या करेगा, आपके पेरेंट की, मतलब जहां साइज बॉक्स लग रहा है उसका जो पेरेंट है उसकी जो मिनिमम विड्थ होगी या मिनिमम हाइट होगी वो ये ऑटोमेटिकली अडेप्ट कर लेगा। तो अगर आपको मिनिमम विड्थ को ग्रैब करना है पेरेंट में से तो उसमें साइज बॉक्स डॉट श्रिंक को यूज कर सकते हो, और अगर आपको मैक्सिमम विड्थ को गेट करना है तो उस केस में आप साइज बॉक्स डॉट एक्सपेंडेड को यूज कर सकते हो। अब क्वेश्चन आता है कि नॉर्मली हम मिन, मिनिमम विड्थ या मैक्सिमम विड्थ को नहीं देखते हैं। देखो जब हम बात करते हैं बॉडी टैग की या बॉडी की या अगर कंटेनर की, तो ऑटोमेटिकली जो पेरेंट की विड्थ या हाइट होती है वो अडेप्ट कर ली जाती है, तो वो उसकी मैक्सिमम विड्थ होती है। मिनिमम विड्थ हमेशा जीरो होती है until and unless it is not defined, ठीक है। तो ये डेफिनेशन कहाँ मिलती है, डेफिनेशन मिलती है आपके कांस्टेंट बॉक्स में। कई ऐसे widgets होते हैं Flutter के अंदर जहाँ पे आप मिनिमम और मैक्सिमम विड्थ प्रोवाइड कर सकते हैं। तो उस केस में अगर आप चाइल्ड बॉक्स लेते हैं उस पर्टिकुलर विजेट के अंदर, अगर आप विजेट के अंदर साइज बॉक्स लेते हैं तो वो उस पर्टिकुलर पेरेंट विजेट की मिनिमम श्रिंक के केस में मिनिमम ले लेगा और एक्सपेंडेड के केस में मैक्सिमम ले लेगा। तो इस तरीके से हमारा जो साइज बॉक्स है वो फंक्शन करता है। अब इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने के लिए चलते हैं सीधा एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर। तो यहाँ मैं एंड्रॉइड स्टूडियो ओपन कर चुका हूँ। देखो मैं एंड्रॉइड स्टूडियो यूज़ कर रहा हूँ, आप वीएस कोड भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है, मैं प्रीवियस लेक्चर्स में भी आपको बता चुका हूँ कि इट्स ऑल अबाउट कि आप आईडी कौन सा यूज़ करते हैं। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या इंप्लीमेंटेशन कर रहे हैं Flutter का, क्योंकि देखो Flutter फ्रेमवर्क में जो भी आप कोड लिखोगे वो डार्ट के अंदर लिखोगे और वो कोडिंग जो है, वो जो पर्सपेक्टिव जो है वो सब जगह सेम रहने वाला है, चाहे आप कोई भी आईडी में चले जाओ। It's just the difference of ID, बाकी कुछ भी नहीं है। बस आप आप अगर वी एस कोड से ज़्यादा फेमिलियर है तो आप वी एस कोड में कोडिंग कर रहे होंगे, अगर आप एंड्रॉइड स्टूडियो से ज़्यादा फेमिलियर है तो आप एंड्रॉइड स्टूडियो को यूज़ कर रहे होंगे, ठीक है। तो आप कोई सी भी आईडी यूज़ कर सकते हैं, जो इंप्लीमेंटेशन रहेगा थ्रू आउट दोनों में ही सेम रहेगा, क्योंकि दोनों में ही हम Flutter के अंदर डेवलपमेंट कर रहे हैं और डार्ट लैंग्वेज को यूज़ कर रहे हैं। तो यही जो सिंटेक्स रहेगा दोनों ही केस में सेम ही रहेगा, सिमिलर ही रहेगा। तो यहाँ मैंने एंड्रॉइड स्टूडियो ओपन कर लिया और एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर एकदम बेसिक प्रोजेक्ट यहाँ मैंने क्रिएट कर दिया है। मतलब बेसिक इन द सेंस जो भी रिडंडेंट कोड आता है बाय डिफॉल्ट, जो काउंटर वाला कोड आता है वो सब मैंने हटा दिया है। और आप यहाँ देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ मैंने यहाँ पे एक टेक्स्ट widget ले रखा है। तो अभी मैं आपको सबसे पहले तो साइज्ड बॉक्स का रोल बताता हूँ। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ साइज्ड बॉक्स। देखो आप साइज्ड बॉक्स को इस तरीके से कंपेयर कर सकते हैं जैसे कि हमारा साइज्ड बॉक्स है वो कंटेनर जैसा ही है, बस डिफरेंस क्या है कि कंटेनर के अंदर हम और मल्टीपल एट्रीब्यूट्स जो होते हैं वो प्रोवाइड कर सकते हैं, जैसे कि डेकोरेशन हो गया, देन अलाइनमेंट, विड्थ, तो ये सारी चीज़ें मैं दे सकता हूँ। लेकिन अगर मैं बात करूँ साइज बॉक्स की तो ये पॉसिबल नहीं है। साइज बॉक्स और कुछ नहीं है, कंटेनर का ही पार्ट है। मतलब जैसा कंटेनर एक इनविजिबल बॉक्स है वैसा ही हमारा साइज बॉक्स भी एक इनविजिबल बॉक्स है, ठीक है, जिसके अंदर आप एक चाइल्ड widget को लगा सकते हैं। मतलब इसमें एक चाइल्ड एट्रीब्यूट मिलता है जहां पे आप एक और widget को उसके अंदर प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन जो इनमें डिफरेंस है वो ये है कि साइज बॉक्स में सिर्फ आप साइज के लिए इस बॉक्स को यूज़ करते हैं, कंटेनर में और अदर एट्रीब्यूट्स भी होते हैं, जैसे कि आप उसमें डेकोरेशन दे सकते हैं, बैकग्राउंड कलर दे सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस आपको साइज बॉक्स में नहीं मिलते हैं। तो इसका मतलब ये है कि जब आपको ये सारी चीज़ें नहीं करनी है, कंटेनर को आप सिर्फ और सिर्फ इसी पर्सपेक्टिव से यूज़ कर रहे हो कि आपको विड्थ और हाइट चाहिए उसकी, तो उस केस में आप कंटेनर को ना यूज़ करके आप साइज बॉक्स को भी आप यूज़ कर सकते हो।
तो यहाँ पे साइज बॉक्स मैंने ले लिया और जैसे ही मैं इसमें एंटर करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास में कुछ ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि चाइल्ड, विड्थ और हाइट। तो ये तीन ऑप्शंस मिलते हैं हमको साइज बॉक्स के अंदर। चाइल्ड में मैं एक ले लेता हूँ बटन। बटन क्यों ले रहा हूँ उसका रीज़न बताता हूँ स्पेसिफाइड, क्योंकि बटन के केस में हमको विड्थ और हाइट का ऑप्शन मिलता नहीं। तो बटन क्या करेगा, पेरेंट की विड्थ और हाइट लेगा। अब मैं चाहता हूँ इस बटन की एक विड्थ और हाइट मैं मैनेज करूँ, तो मैं क्या करूँगा, इसको एक कंटेनर में प्रोवाइड करूँगा। बट कंटेनर से बेटर ऑप्शन क्या है कि विड्थ और हाइट ही देनी है, तो आप साइज बॉक्स को ले लो। तो वही चीज़ मैंने यहाँ करी है। मैं यहाँ पे ले लेता हूँ एलिवेटेड बटन, और जब भी हम बटन लेते हैं तो दो चीज़ें हमको देनी पड़ती है, ऑन प्रेस एक फंक्शन कॉलिंग और एक होता है आपका चाइल्ड, जिस पे आपको जो टेक्स्ट दिखाना है बटन के ऊपर वो मैंने यहाँ ले लिया। ठीक है, तो यहाँ मेरा साइज बॉक्स आ चुका है और साइज बॉक्स के अंदर हमने एक चाइल्ड लिया है एलिवेटेड बटन। बट जो मेन चीज़ है वो है आपकी विड्थ और हाइट, इसी के लिए तो हम यूज़ कर रहे हैं। तो विड्थ मैं दे देता हूँ 200 एंड हाइट दे देता हूँ मैं 50। और जैसे ही मैं कंट्रोल स्पेस करूँगा, कंट्रोल एस करूँगा, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि बटन आ चुका है। ठीक है, इसको और स्पेसिफाइड तरीके से देखने के लिए मैं इसको साइज बॉक्स को जो है वो सेंटर विजिट के अंदर ले आता हूँ। तो यहाँ पे रैप विद विजिट और रैप विद सेंटर, ये ऑटोमेटिकली साइज बॉक्स जो उसका चाइल्ड है उसको सेंटर में ले आएगा। तो अब इससे आपको क्लियर दिख रहा है कि यहाँ देख, देख सकते हैं कि हमारा एक बटन बन चुका है और उसकी साइज़ क्या है 200 बाय 50। और ये कैसे मिली, साइज बॉक्स की हेल्प से। मैं इसमें चेंजेस कर सकता हूँ, जैसे कि अभी भी ये मेरे को थोड़ा ज़्यादा लग रहा है तो इसको कर सकता हूँ 34। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बटन आ चुका है और इस तरीके से हम इसको डिज़ाइनिंग दे सकते हैं कि भाई साइज बॉक्स को यूज़ करके मैं जो विड्थ और हाइट का कॉन्सेप्ट एक कंटेनर के अंदर मिलता है वो सेम सिर्फ और सिर्फ मैं कंटेनर को ना लेके मैं साइज बॉक्स को यूज़ कर सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ बात करूँ, अगर यहाँ पे आपने कंटेनर लिया होता तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट अगर आप यहाँ पे जाके माउस को होवर करोगे तो यहाँ पे आपको ये बोलेगा कि सजेशन दे रहा है कि आप यहाँ पे सिर्फ कंटेनर को इसलिए यूज़ करो ना विड्थ और हाइट के लिए, तो इससे बेटर है कि आप यहाँ पे साइज बॉक्स को यूज़ कर लो। तो ये तो हुआ पहला एप्लीकेशन साइज बॉक्स का। फिर हम बात करते हैं साइज बॉक्स के अंदर जो वेरिएशंस होते हैं, जैसे कि साइज बॉक्स डॉट एक्सपेंड। तो एक्सपेंड क्या करेगा, अब देखो विड्थ और हाइट में एरर आ गई, क्योंकि वो कह रहा है कि मेरे को विड्थ और हाइट की जरूरत नहीं है, एक्सपेंड है दैट मीन्स ये मैक्सिमम जो हाइट और विड्थ है वो ऑटोमेटिकली ले लेगा। तो अभी इसका जो पेरेंट है वो सेंटर है और सेंटर का पेरेंट है बॉडी। तो अब इसको रन करके देखते हैं, तो पूरा का पूरा जो स्क्रीन स्पेस है, बॉडी वाला जो स्पेस है, जो बॉडी की विड्थ और हाइट है, वो ऑटोमेटिकली किसको मिल गई, साइज बॉक्स को मिल गई है। अगर मैं यहाँ पे श्रिंक करता हूँ तो श्रिंक के केस में भी क्या होता है, आपको विड्थ और हाइट देने की जरूरत नहीं है। आप यहाँ के कंट्रोल स्पेस करोगे तो आपको कोई सजेशन नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ इसमें चाइल्ड चाहिए होता है। तो ये श्रिंक का यूज में आता है मिनिमम विड्थ को यूज करने के लिए। तो मैक्सिमम तो बाय डिफॉल्ट होती है, मिनिमम कुछ widgets के अंदर आपको देखने को मिलता है कि वहां पे आप मिनिमम विड्थ और हाइट भी सेट कर सकते हैं। तो उस केस में क्या होगा कि जो मिनिमम विड्थ और हाइट आपने सेट करी होती है वो श्रिंक के केस में वो उस पर अप्लाई हो जाएगी। तो अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल एस करूँगा और रिफ्रेश कर रहा हूँ तो यहाँ बटन ही गायब हो गया। क्यों हो गया है? क्योंकि जो हमारा पेरेंट है सेंटर है और सेंटर का भी पेरेंट है बॉडी, तो बॉडी के अंदर कोई भी मिनिमम विड्थ और हाइट नहीं है। हालांकि हमने अभी तक कांस्टेंट बॉक्स को यूज़ नहीं किया है, लेकिन मैं यहाँ पे एक बार आपको उसका एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ। विजिट, और हम यहाँ दे देते हैं कांस्टेंट बॉक्स। इसमें हमारे पास में ऑप्शंस होते हैं कॉन्स्टेंट्स। जैसे ही मैं बॉक्स कॉन्स्टेंट्स के अंदर आता हूँ तो यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलेंगे maximum height, maximum width and minimum height and minimum width. तो अभी आप देखना यहाँ पे मैं मिनिमम विड्थ कर देता हूँ हंड्रेड और मिनिमम हाइट कर देता हूँ ट्वेंटी और मैक्सिमम कर देता हूँ हाइट फोर हंड्रेड और मैक्सिमम विड्थ कर देता हूँ मैं, सॉरी मैक्सिमम विड्थ मेरे को फोर हंड्रेड देनी है। क्योंकि बटन हम ले रहे हैं तो बटन का डिज़ाइन में क्या होता है, विड्थ ज़्यादा होती है, हाइट कम होती है। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ एटी, ठीक है। तो ये मिनिमम और मैक्सिमम मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। अब अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल एस करूँगा तो ये क्या करेगा, श्रिंक करेगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि कंट्रोल एस करने के बाद भी चेंजेस नहीं आए। चेंजेस क्यों नहीं आए, क्योंकि हमारा जो चाइल्ड है साइज बॉक्स डॉट श्रिंक वो किसके अंडर आ रहा है, वो आ रहा है सेंटर विजेट के अंदर। तो सेंटर जो है उसकी विड्थ और हाइट इसको मिल रही है। तो अभी भी सेंटर को ये अलाइन नहीं कि उसकी विड्थ और हाइट क्या है, ठीक है। तो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में लाने के लिए हम क्या करेंगे, सेंटर को एक बार के लिए हटा देते हैं, सेंटर इसके ऊपर लगा देंगे। तो मैं इसको रिमूव कर देता हूँ इस विजेट को और मैं अभी कंट्रोल एस करता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं कि जो मिनिमम विड्थ और हाइट है, मैं आप देखो इसमें चेंजेस करूंगा और ये ऑटोमेटिकली इसमें अप्लाई होंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे इसको फोर्टी कर देता हूँ और इसको कर देता हूँ टू हंड्रेड, कंट्रोल एस करता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जो मिनिमम विड्थ और हाइट है वो मिल जा रही है जब श्रिंक को यूज़ करते हो आप। और यही अगर मेरे को यहाँ पे मैक्सिमम हाइट और विड्थ को यूज़ करना है तो मैं यहाँ पे श्रिंक की जगह एक्सपेंड को यूज़ करूँगा। और जैसे मैं कंट्रोल एक्स करता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जो हमारा 400 और हाइट जो 80 है वो यहाँ पे आ चुकी है। इसमें चेंजेस लाते हैं थोड़ा सा सो that आपको ईजिली समझ में आ सके। तो इसको कर देते हैं हम 300 और इसको मैं कर देता हूँ 60, ठीक है। अभी मैं कंट्रोल एस करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि चेंजेस आ रहे हैं। मतलब कि जब हम साइज बॉक्स डॉट एक्सपेंड को यूज़ करते हैं तो ये पेरेंट का जो मैक्सिमम हाइट और विड्थ है उसको अडेप्ट कर लेगा ऑटोमेटिकली, और जब हम श्रिंक को यूज़ करते हैं तो उसके पेरेंट का जो मिनिमम हाइट और विड्थ है वो ऑटोमेटिकली अडेप्ट कर लेगा। तो इस तरीके से आप साइज बॉक्स श्रिंक और साइज बॉक्स एक्सपेंड को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं स्क्वायर की। तो कांस्टेंट बॉक्स क्या होता है इसको अलग से एक वीडियो के अंदर समझेंगे कहाँ यूज़ में आता है, कैसे यूज़ करना है। तो अभी के लिए सिर्फ मैंने इसका एग्जाम्पल लिया है सो that आपको समझ में आ सके, क्योंकि कांस्टेंट बॉक्स के अंदर बॉक्स कॉन्स्टेंट्स प्रोवाइड करने पड़ते हैं जो आपको बताता है मिनिमम विड्थ और हाइट और मैक्सिमम विड्थ और हाइट देने के लिए। तो अभी सिर्फ हम ये जो कॉन्स्टेंट्स हैं मिनिमम हाइट और विड्थ के, जो मेरे को साइज बॉक्स की जो एक्सपेंड वाला जो फीचर है वो बताने के लिए एक्सपेंड, या फिर श्रिंक वाला जो फीचर है साइज बॉक्स का वो बताने के लिए मेरे को मिनिमम विड्थ और हाइट और मैक्सिमम विड्थ और हाइट का कॉन्सेप्ट चाहिए था, तो इसलिए मैंने यहाँ पे कांस्टेंट बॉक्स को यूज़ किया है। अभी के लिए मैं कांस्टेंट बॉक्स को हटा देता हूँ और देखो यहाँ सेंटर लगा सकते हैं, मतलब जो सेंटर हमने बीच में लगाया था गैप करने के लिए, तो सेंटर अब आप यहाँ लगा सकते हो और इस चीज़ को भी सेंटर में ला सकते हो, ठीक है। क्योंकि सेंटर पहले इनके लेयर के बीच में आ रहा था, तो इस वजह से मैक्सिमम और मिनिमम विड्थ वाला जो कॉन्सेप्ट है वो अप्लाई नहीं हो पा रहा था साइज बॉक्स डॉट श्रिंक में या साइज बॉक्स डॉट एक्सपेंड के अंदर, तो इसीलिए मैंने सेंटर को बाहर ले लिया। हालांकि हम इस कांस्टेंट बॉक्स को ही रिमूव कर देते हैं। अब हम यूज़ करने वाले हैं स्क्वायर। जब हम बात करते हैं स्क्वायर की, तो यहाँ पे आपको एक डायमेंशन देना पड़ेगा। अगर आप कंट्रोल स्पेस करोगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही एट्रीब्यूट दिखेगा यहाँ पे, वो है डायमेंशन। यानी कि यहाँ पे कोई विड्थ और हाइट नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप स्क्वायर बना रहे हो तो अलग से विड्थ और हाइट देने की कहाँ जरूरत है। विड्थ में भी आप उतना ही दोगे जितना हाइट में दोगे, तो इससे अच्छा आप एक डायमेंशन दे दो, ऑटोमेटिकली उसी का एक बॉक्स जो है स्क्वायर बॉक्स वो क्रिएट कर देगा। तो कैसे करना है, डायमेंशन दे दिया मैंने यहाँ पे 200 का, ठीक है। तो 200 बाई 200 का एक बॉक्स क्रिएट हो जाएगा। क्योंकि सेंटर widget नहीं है तो इसको हम रैप विद अ widget, तो यहाँ पे ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, हम यहाँ पे मैनुअली भी सेंटर लिख सकते हैं, सेंटर ब्रैकेट ऑन, इसके अंदर चाइल्ड, चाइल्ड में हमारा साइज बॉक्स आ जाएगा, और जहाँ ब्रैकेट क्लोज हो रहा है यहाँ पे एक और ब्रैकेट हम लगा दें। तो अभी हम इसको वापस रन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि सेंटर में आ चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप साइज बॉक्स को यूज़ कर सकते हैं। ये तो पहला तरीका हुआ, पहला इन द सेंस पहला एप्लीकेशन हुआ कि भाई अगर आपको कंटेनर को सिर्फ आप इसलिए यूज़ कर रहे हैं कि विड्थ और हाइट के लिए, तो वहाँ आप साइज बॉक्स को यूज़ कर सकते हैं। अब चलते हैं सेकंड पार्ट के ऊपर। जब मेरे को मार्जिन कंस्ट्रेंट्स देने हैं, मतलब कि दो तीन widgets हैं उनके बीच में मेरे को स्पेसिंग देनी है, तो हर एक widget में ऐसा नहीं होगा कि आपको मार्जिन मिलेगी। तो अब उनके बीच में स्पेसिंग देने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप एक साइज्ड बॉक्स को यूज़ कर सकते हो। अगर आपका ओरिएंटेशन हॉरिजॉन्टल है तो आप साइज बॉक्स को यूज़ करोगे सिर्फ और सिर्फ विड्थ देने के लिए, ठीक है। अगर आपका ओरिएंटेशन वर्टिकल है तो साइज बॉक्स को यूज़ करोगे हाइट देने के लिए। कैसे, अभी मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले उसके लिए हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं रो, तो हम रिमूव कर देते हैं, रिमूव दिस widget, और इसमें आते हैं और रैप विद अ रो, ठीक है। तो ये एक हमारा बटन हो गया, इसको स्क्वायर से हटा देते हैं हम, या चलो ऐसे ही रहने देते हैं। ये हमारा एक चाइल्ड हो गया इस पर्टिकुलर रो का, कॉपी किया। एक और सपोज दैट आपको एक और चाइल्ड लेना है, आपने एक और चाइल्ड बना दिया इसका, ठीक है। कंट्रोल स्पेस करूँगा तो अगर आप देखेंगे तो दो बटन्स आ जाएंगे, ठीक है। ऑब्वियसली स्क्रीन साइज से बाहर जा रहे हैं तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, रो की जगह रैप को यूज़ कर सकते हैं। ये भी हम देख चुके हैं पिछले वीडियोज़ के अंदर। तो रैप दे दिया मैंने यहाँ पे, तो ऑटोमेटिकली बॉक्स नीचे आ जाएगा, ठीक है। और हमारा मेन मोटो ये नहीं है, हमारा मेन मोटो है कि हम इसमें डिफरेंस देखें। तो मैं यहाँ पे हंड्रेड बाई हंड्रेड का देता हूँ।
ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ widgets आ चुके हैं। ये widgets कोई भी हो सकते हैं, मैंने यहाँ पे साइज बॉक्स लिया है, आप कोई भी और widgets हैं, ठीक है, इधर कोई और विजिट है, इधर कोई और विजिट है, और दोनों आपस में क्या होंगे, रो के अंदर तो साथ में ही होंगे। और स्पेसिंग भी आप दे सकते हो, रो के अंदर से भी आप स्पेसिंग दे सकते हो। लेकिन बात यहाँ पे आ रही है कि अगर आपको ऐसी डिज़ाइन बनाना चाहते हो और आपकी फिक्स्ड है कि भाई इसमें इतनी स्पेस देनी है, आगे वाले में थोड़ी कम देनी है, तो वहाँ आप ये काम नहीं कर पाओगे कि कॉमन आप स्पेसिंग दे दो। तो उस केस में आपको क्या चाहिएगा कि इन दोनों के बीच में अगर स्पेस देनी है तो सिंपल सा क्या करना है, साइज बॉक्स को यूज़ करना है। साइज बॉक्स लिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप ओरिएंटेशन क्या है, हॉरिजॉन्टल, इनके बीच में स्पेस देनी है। तो यहाँ पे आपको विड्थ चाहिएगी, तो सिंपल सा मैं दूंगा विड्थ, हाइट नहीं भी दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैंने विड्थ दे दिया यहाँ पे ट्वेंटी का, ठीक है, और कंट्रोल एस किया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दोनों के बीच में स्पेस आ जाएगा। ओके, कंट्रोल एस करते हैं तो आप देख सकते हैं कि स्पेसिंग आ गई। स्पेसिंग नहीं है यहाँ पे, एक्चुअल में एक साइज बॉक्स आ चुका है जिसकी विड्थ है ट्वेंटी, और ये ट्वेंटी विड्थ का एक बॉक्स क्रिएट हो चुका है जो कि ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट क्या होगा, इनविजिबल ही होगा। तो कंटेनर भी यूज कर सकते हो, लेकिन कंटेनर में और भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। साइज बॉक्स बना ही इस चीज़ के लिए, ठीक है। ये तो रहा जब हम हम बात करते हैं किसकी, रो की। अगर मैं कॉलम की बात करूँ यहाँ पे, पहले मैं एक और एग्जांपल लेके बताता हूँ आपको। इसी के अंदर मैं फिर से साइज बॉक्स ले लेता हूँ एक, ठीक है, हंड्रेड की साइज़ का। तो यहाँ पे फिर से बॉक्स आ गया। अब मेरे को इसमें स्पेसिंग जो है वो थोड़ी ज़्यादा देनी, फॉर एग्जाम्पल, तो मैं यहाँ पे सिंपल सा साइज बॉक्स को यूज़ करूँगा। साइज बॉक्स एंटर, विड्थ दे देंगे हम यहाँ पे फिफ्टी की, ठीक है, कंट्रोल एस, तो ये स्पेसिंग हो गई। तो मैनुअल आप स्पेसिंग देना चाहते हैं, मार्जिन कॉन्स्टेंट्स आप लगाना चाहते हैं, तो वो भी आप किसके हेल्प से लगा सकते हैं, साइज बॉक्स की हेल्प से लगा सकते हैं। यही सेम चीज़ अगर आपको कॉलम में होती तो कॉलम में फिर विड्थ का रोल नहीं रहता। कैसे देखो, अगर रैप है, रैप की जगह, रैप में भी एक ऑप्शन होता है हमारे पास में, डायरेक्शन एक्सेस डॉट कॉलम, मतलब वर्टिकल, तो वर्टिकल में ऑटोमेटिकली कॉलम वाला सिनेरियो क्रिएट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं। अभी अगर आप देखेंगे तो ये साइज बॉक्स तो है, लेकिन इनको विड्थ मिल रखी है, ठीक है, हाइट नहीं मिल रखी है। तो विड्थ तो इतनी होती है, इधर ही होगी, विड्थ है, हाइट होने से इनके बीच में स्पेसिंग आएगी। तो उस केस में आपको ध्यान रखना है, जब आपका ओरिएंटेशन वर्टिकल है तो साइज बॉक्स को जब आप यूज़ कर रहे हो तो हाइट दोगे उसमें, और जब आपका ओरिएंटेशन हॉरिजॉन्टल है तो साइज बॉक्स को यूज़ करोगे विड्थ देने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हाइट की, विड्थ की जगह हम हाइट दे देते हैं। तो आप देख सकते हैं वही स्पेसिंग ऑटोमेटिकली इनको भी मिल गई है। तो इस तरीके से आप भी अपने Flutter एप्लीकेशन के अंदर कोई भी डिज़ाइन अगर आप बना रहे हो, उसमें इन चीज़ों को कहीं रिक्वायरमेंट आपको लगती है कि ऐसी डिज़ाइनिंग अगर आपके दिमाग में आती है और जहाँ पे आप कंटेनर को यूज़ कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ विड्थ और हाइट या स्पेसिंग देने के लिए, तो वहाँ पे कंटेनर की जगह आप भी अपने Flutter एप्लीकेशन के अंदर साइज बॉक्स को यूज़ कर सकते हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, thank you.